नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC CET exam date का काफ़ी युवा इंतज़ार कर रहे हैं और काफ़ी क्या जो भी कैंडिडेट बेरोज़गार है वो अगर हरियाणा की भर्ती में सेलेक्ट होना चाहता है तो वो सीईटी के एग्ज़ाम की तैयारी भी ज़रूर कर रहा होगा और एग्ज़ाम डेट का इंतज़ार भी, क्योंकि साथियों ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियां हैं वो अब इसी बेस के ऊपर होने वाली हैं, इसलिए सभी साथियों को इसका इंतज़ार है। तो इसी से रिलेटेड एक नोटिस जारी हुआ है साथियों, क्योंकि सीईटी की एग्ज़ाम डेट से पहले हरियाणा सरकार सीईटी का नोटिफिकेशन जारी करेगी साथियों। उस नोटिफिकेशन में सब कुछ डिसाइड होने वाला है साथियों। नोटिफिकेशन में ही आपको सिलेबस से रिलेटेड चीज़ें भी देखने को मिलेंगी और आपको बता दें कि सिलेबस से रिलेटेड डिस्कशन हुआ है, मीटिंग भी हुई है, सुझाव भी लिए गए हैं और इसके ऊपर अब आपको अच्छा कार्य देखने को मिलेगा साथियों। बाकी जानकारी तो नोटिफिकेशन आने के बाद ही स्पष्ट हो पाएंगी कि कितना कुछ बदलाव सिलेबस में हो रहा है, क्या जो प्रोसेस होने वाला है आगे भर्ती का, ग्रुप सी के अंदर जो सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर लगने वाले हैं वो कब लगेंगे, लेकिन इस प्रक्रिया को हरियाणा सरकार द्वारा कब मंजूरी दी जाएगी उसी से रिलेटेड एक नोटिस जारी हुआ है, वो आप तक पहुंचाया जा रहा है। उससे पहले साथियों अगर आप सीईटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो साथियों ये देख सकते हैं कि हरियाणा सीईटी लाइव हरियाणा के अन्य सभी कोर्सेज पर धुरीना ऐप की तरफ से 90% ऑफ दिया जा रहा है। आज शाम 5 बजे से और 10 बजे तक ये ऑफ लागू रहेगा, यानी कि महाबचत सेल पहले आओ पहले पाओ का ये ऑफर दिया गया है। प्रदीप सर और उनकी टीम के द्वारा आपको शानदार तैयारी की जाएगी। इसकी साथियों इस ऐप का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। चलिए अब आज का नया नोटिस देख लेते हैं। ये नोटिस देख सकते हैं साथियों, अभी अभी चीफ सेक्रेटरी की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये नोटिस आया है, यानी कि मंत्रिपरिषद की जो बैठक होनी है वो 6 मई 2022 को बैठक होगी साथियों। और ऐसी इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि इस बैठक में सीईटी से रिलेटेड जो नियम है या सिलेबस है, जो भी साथियों फैसला लिया जाना है वो 6 मई की बैठक में फैसला ज़रूर होगा। सीईटी से रिलेटेड जो विषय है वो इस बैठक में रखा जाएगा, यानी कि 6 मई को आपके जो नोटिफिकेशन का सॉल्यूशन है वो होने की पूरी पूरी संभावना है। इस बैठक में क्या डिसीजन लिया जाएगा इसके बारे में भी सबसे पहले हमारे चैनल पर सूचना देने की कोशिश हमारे द्वारा की जाएगी, इसलिए साथियों आप चैनल के साथ ज़रूर बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।